OM Namah shivaya दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आप सभी का एक बार फिर से वार्म वेलकम मेरे चैनल पर। और ये जो वीडियो है, मेरी जो मॉर्निंग वाली वीडियो थी उसी का नेक्स्ट पार्ट है, बिकॉज़ बहुत से लोगों के क्वेश्चंस थे उस वीडियो के कमेंट्स में, जो मुझे लगा शायद मुझे उसको एक्सप्लेन करना चाहिए, ठीक है। बिकॉज़ कुछ लोगों को अभी भी डाउट है कि कोई पर्सन बार बार आपको हर्ट कर रहा है, ठीक है। कोई भी हो सकता है, आपकी फैमिली में, आपकी लव लाइफ में, पेरेंट्स, जो कोई भी कार्मिक पर्सन, कोई सोलमेट, कुछ भी ट्विन फ्लेम, एनीवन, ठीक है, आपको बार बार हर्ट कर रहा है। उसके बावजूद आप जो है उस पर्सन को जब रिएक्ट करते हो उसके हर्ट करने पे, तब आपको ये लग रहा है कि कहीं हम ईगो तो नहीं दिखा रहे हैं, ठीक है, कहीं हम ईगो की वजह से तो सेपरेट नहीं हो रहे हैं उन पर्सन से। यहाँ पर बहुत ही एक थिन लाइन है ईगो एंड Self Respect के बीच में, जो आप लोगों को समझनी है। ईगो और Self Respect दोनों के बीच में बहुत ही छोटा सा डिफरेंस है, ठीक है। अगर आप इसको बहुत ही ज़्यादा डीपली समझेंगे तो आप समझ पाएंगे इसको। आपको कोई बार बार हर्ट कर रहा है, हर्ट कर रहा है, ठीक है, बेशक आपने थोड़ी देर के लिए कुछ ऐसा रिएक्ट कर दिया जो आपको शायद नहीं करना चाहिए था, इसका रिग्रेट है आपको बाद में, लेकिन अगर आप उस पर्सन से सेपरेट हैं, बात नहीं कर रहे हैं, इसमें आप ईगो नहीं दिखा रहे हैं, आपकी Self Respect है वहाँ पर, बिकॉज़ आपको एक ही चीज़ के लिए बार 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 हर्ट किया जा रहा है उस जगह पे, तो आप अपनी Self Respect के लिए वहाँ से अपने आप को सेपरेट कर रहे हैं, ठीक है। ईगो तब आती है जब उस पर्सन ने आपसे माफ़ी मांग ली, सब कुछ कर लिया, उसके बावजूद भी आप ईगो में हैं कि अब तो बस कुछ नहीं चाहिए हमें, फिनिश्ड। तो अगर आप इस तरह से बिहेव कर रहे हैं तो वो आपकी ईगो है, ठीक है, बिकॉज़ आपको भी रिग्रेट है अपनी गलती का, सामने वाले को भी रिग्रेट है। तो अगर दोनों म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है दोनों के बीच में, तो दोनों के बीच में फिर ईगो का कोई काम नहीं है। तो इस चीज़ को आप लोगों को थोड़ा डीपली समझना होगा। ईगो और Self Respect दो अलग-अलग चीज़ें हैं। अगर आप अपनी Self Respect के लिए किसी के लाइफ से निकल रहे हो या किसी की लाइफ से सेपरेट हो रहे हो, तो वो आपके लिए आपकी Self Respect थी, इसीलिए आपने किया। बट अगर बावजूद उस पर्सन ने आपसे सॉरी फील किया, सब कुछ किया, ठीक है, फिर भी आप एक किसी ज़िद पे अड़े हो, तो वो आपकी ईगो हो जाती है।
I hope आप लोग समझ पाएंगे Self Respect और ईगो के बीच का जो डिफरेंस है। और साथ ही एक क्वेश्चन पूछा किसी ने मुझसे कि मैम ईगो के अलावा भी बहुत से issues होते हैं, उनको कैसे हील करना है, गाइडेंस दीजिए। तो इस पर मैं बताना चाहूँगी कि मैं ऑलरेडी इस पर एक वीडियो बना चुकी हूँ कि अपने चक्रास से कैसे अपने issues को हील करना है। देखिए, जो हमारे चक्रास होते हैं, हमारी चक्रा बॉडी होती है, ये हमारी सोल, जब से हमारी सोल की एग्जिस्टेंस है तब से हमारे सेम चक्रास हैं। कितने भी हमने बर्थ लिए, ठीक है, कितने लाइफ टाइम में आप लोगों ने जन्म लिए, आप लोगों के चक्रा बॉडी सेम रहती है। और डिफरेंट डिफरेंट लाइफ टाइम्स में आप लोग डिफरेंट डिफरेंट कर्मास को क्रिएट करते हैं। वो कर्मास आपकी चक्रा बॉडी में एम्बेडेड होते हैं, ठीक है। आपके चक्रास में ये सभी कर्मास एम्बेडेड होते हैं, इनको रिलीज़ करना होता है। इन्हीं कर्मास की वजह से आप लोगों को बहुत से issues फेस करने पड़ते हैं, जैसे एंगर हो गया, जेलसी हो गया, ठीक है, फ्रस्ट्रेशन हो गया, ईगो हो गया। ये सब issues ईगो जो है इनकी जड़ है, ठीक है। जब हमारे अंदर ये ईगो आ जाती है ना, हम लोग डिज़ायर वाली एनर्जीज में होते हैं। जब हम लोग लोअर चक्रास से ऑपरेट करते हैं, जो हमारे लोअर चक्रास हो गए, जो हमारे थ्री डी वर्ड से डिनोट करते हैं, सोलर प्लेक्सिस चक्रा हमारा रूट चक्रा एंड हमारा सेक्रल चक्रा, जब हम इन तीनों चक्रास से ऑपरेट करते हैं, लोअर चक्रास से, तो हमेशा हम डिज़ायर्स में ही फंसे रहते हैं। हमें सिर्फ डिज़ायर होती है कि हमें ये भी चाहिए, हमें वो भी चाहिए, ठीक है, वांटिंग वाली एनर्जी में होते हैं। लेकिन हमें इस एनर्जी से निकलना है, हमें अपर चक्रास से ऑपरेट करना है। जब हम अपने अपर चक्रास पर आ जाते हैं, अपने हार्ट चक्रा से, अपने थर्ड आई चक्रा से, अपने क्राउन चक्रा से, अपने थ्रोट चक्रा से ऑपरेट करना स्टार्ट करते हैं, एक्सप्रेसिव होने लग जाते हैं, तब हम हैविंग की एनर्जी में आ जाते हैं। हमें खुद में सेटिस्फेक्शन फील होने लगती है, तब आपके issues अपने आप हील होने लगते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने चक्रास पे काम करना है, जो मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ वीडियो में, और उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। जिसको भी अभी कोई डाउट है तो वहाँ जाकर आप वीडियो चेक कर सकते हैं, मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक होगा, ठीक है। नेक्स्ट थिंग, अपने issues को हील करने के लिए सबसे पहले अपने issues को एक्सेप्ट करना। जब आपको पता है कोई चीज़ कि मुझमें ये कमी है, तभी आप उसे दूर कर पाओगे। तो सबसे पहले उसको एक्सेप्ट कीजिए, एक नोटबुक पर नोट डाउन कीजिए कि आप में क्या-क्या इशू है। आपके अंदर एंगर का इशू है, आपके अंदर जेलेसी का इशू है, आपके अंदर फ्रस्ट्रेशन का इशू है, ये सब कुछ आपको नोट डाउन करना है। Then आपको डेली खुद को सेल्फ चेक करना है कि क्या आपने इस इशू पे आज कुछ काम किया, या आपको इससे रिलेटेड कोई सिचुएशन अगर आपकी लाइफ में आई तो आपने कैसे रिएक्ट किया। सेल्फ चेक डेली करना ज़रूरी होता है, ठीक है, अपने issues को हील करने के लिए। तो ऑलमोस्ट जो हमारे issues होते हैं ईगो बेस्ड होते हैं, ठीक है। ईगो इन सब की बेस है सभी इश्यूज़ का, ठीक है। हमारी डिज़ायर फुलफिल नहीं होती, हम लोग फ्रस्ट्रेटेड हो जाते हैं, हम लोग एंगर से ऑपरेट करते हैं, हम, ठीक है, दूसरों को ब्लेम करते हैं, ब्लेमिंग की एनर्जी में रहते हैं। तो इन सब के लिए सबसे पहले आपको अपने लोअर चक्रास पे काम करना है, अपनी एनर्जीज़ को इंक्रीज़ कीजिए, हाई लेकर जाइए क्राउन चक्रा तक, धीरे धीरे आपके इश्यूज ऑटोमेटिकली हील होने स्टार्ट हो जाएंगे। साथ ही साथ आपको प्रैक्टिकली खुद पर भी काम करना है, जैसा कि मैंने बताया डेली सेल्फ चेक करना है। और इसके साथ ही बहुत से फिज़िकल एक्सरसाइजेज हैं जो आपके चक्रास को भी हेल्दी रखती हैं, वो भी आप कर सकते हैं। और साथ में जो मैं वीडियो का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रही हूँ, आप लोग उसे चेक कीजिए, ठीक है। और यही था गाइडेंस वीडियो। I hope आप लोगों को समझ आया होगा, because बहुत से लोगों को कन्फ्यूजन हो रही थी अभी भी। तो ध्यान रखिएगा अपना। I hope आप लोगों को समझ आया होगा। God bless you all, love you all.